अस्सलाम अलेकुम दोस्ता मैं मुहमत खिजर अबासूं में में अधिल हैल्थ के टॉपिक्स के बारे में वीडियो बनाता हूँ आज का टॉपिक बहुत है मैं ओके आज का जो टॉपिक है वो है OCD के बारे में जिसें इंग्लिश में कहते हैं Obsessive Compulsive Disorder इसका उर्दू मतलब ह जहन पर चाजाने वाला एक इस तरहारी आरजा तो मेरे साथ जुड़े रहें है किसी चीज के नाम डबल चेक करने के हमारे इंसानी फित्रत में यह कि हम बहुत बार ना किसी काम को कर चुके होते हैं तो उसे नाम डबल चेक भी कर लेता हैं ओके लेकर नगर हम कोई काम है ट्रिपल चेक करना है यह तुसे चार बार चेक करें यह उसे पांस बार चेक करें और यह नहीं है कि हम तोल टेबक्षे के बाद बाद आया के चेक करें हम उसे ना एक स्पेसिफिक टाइम मतलब कि एक घंटे के अंदर हम बार बार जाएं हम जाके चेक करें कि फ्रिज पूरी तरह से बंद है के नहीं इसी तरह से हमारा घर का दरवाजा बंद है के नहीं ऐसी तरह बहुत सारी चीज़ होंगे यह जो आज यह जो मसला है ना इसे ना OCD के नाम से कहते है ना Obsessive Compulsive Disorder अब इसका मतलब यह है कि इस Obsessive Compulsive Disorder यह जो लाफ जाना यह अपने आख के अंदर ही अड़िनेशन पर रोवाइड कर रहा है तो यह जो इस दो लाफ हैं Obsession और Compulsion Obsession वो तोहमात हैं जो हमारी जिंगी में इस तरह से जुड़े हुए हैं कि हमें वो बार बार वो खैलात हमें आके तकलीफ दें परेशा तोहमात हैं और जो Compulsion है ना वो हमारे वो सारे actions हैं जो हम उन Obsession को खतम करने के लिए करते हैं उनकी anxiety खतम करने के लिए करते हैं उके तो जैसे कि हमारा गर हम समझते कि हमारा गर unsafe है तो हम बार बार जाकर दर्वाजा देखना शूरू करतें कि बांद हुआ के नहीं लॉग बांद हुआ के नहीं तो यह जो हम actions करते हैं इनको Compulsions कहते हैं और यह Compulsions उन Obsession को खतम करने के लिए होते हैं अब इंसानों की ना टोटल फर तीन परसेंट अबादी इस OCD में उपतला हो जाती अब खुछ सोचे कि एक इनसान की रोज मरहिंगी पर यह कितने ज्यादा अस कर सकती है तो दोस्तों यहां तक भी OCD की definition अगली वीडियो में आँ मैं आपको इसकी explanation और इसकी और भी बहुत सब्सक्राइब कर दीजिए मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और इसे शेयर कीजिए थैंक यू